सबी पोस्ट कोड वाले याए को 11 बजे आप सबको मिलकर ट्वीट करना है है हैस्टेग रहेगा आपका हैस्ट स्पीक अपफ़र डी एस एसस्वी स्टुडेंट्स चाहिए आपका वेटिंग लिस्ट हो पेंडिंग रिजल्ट हो एक्जाम डेट हो या फिर आपका कोई नहीं वेकेंशी और डी एस एसस्वी की कल सबको मिलके 11 बजे ट्वीट करना है हैस्टेग आपको यही रहेगा इसके लाव आप कोई भी हैस्टेग यूज कर सकते हो किस किसको टेक करना है वो भी आपको बता रखा है फिर भी डिस्क्रिप्शन में बता दिया जाएगा आपको देखे अभी से स्टार्ट करतीजे आप ट्वीट करना बहुत कमी कैंडिट है जो ट्वीट कर रहे है अभी सितंबर को कैंडिट डी एस स्ट वी ओफिस जा रहे है पेंडिंग रिजल्ट को लेकर और जिनके अभी तक वेटिंग लिस्ट नहीं आई है वे दोनों मिलके जा रहे है सभी पोस्ट कोट के कैंडिट है वो डी एस स्ट वी ओफिस साथ सितंबर को दस बजे जा रहे है तो आप भी जरूर जाए इससे DSSV प्रेसर बनेगा दबाब बनेगा फिर आपका रिजल्ट जल्दी आ सकता है देखे जैसा कि आपने देखा होजा ग्याहिया पिछले साल हुआ तो देखे आप भी जरू टीट करें देखिए क्यांट बटे 13 के लगबो 11 से 14 जार कंडिडेट्स थे जो आट एगा रिप्लाइ आया था इतने कंडिडेट्स से जो अपीर हुए थे एक्जाम में और देखिए वही 40 बचास कंडिडेट्ट ही है जो ट्विट कर रहे है और कंडिडेट कहां गए सबको रिजल्ट चाहिए लेकिन कोई ट्विट नहीं कर रहा है ना ही कोई DSSB जाना चाहता तो देखिए ऐसे प्रेसर नहीं बनाया जा सकता लगती है DSSB पर यदि आप डिजल्ट चाहते हो तो आपको ट्विट करना होगा जादा से ज़ादा ट्विट करें अपने फ्रैंड से ट्विट करा आ अपने फैमिली मेंबर से ट्威ट करा हैं जितने भी ग्रूप आपका जितने भी ग्रोप में आप जोईन हो सब में ये message पहुचा दे कि कल 5 सितंबर को tweet करना है 11 वजे और 7 सितंबर को DSSB office पहुचना है 10 वजे तो यही एक आप से शेक अन्नीत information कि आप ज़्यादा से ज़्यादा tweet करें है speak up for DSSB students आपका hashtag रहेगा इसके लाव आप कोई भी hashtag यूज़ कर सकते हो लेकिए आपका common hashtag रहेगा तो चलिए I hope आप ज़्यादा से ज़्यादा tweet करेंगा और 7 सितंबर को DSSB office जरूर जाएगे ताकि आपका result है waiting list है या फिर आपकी exam date या कोई नई vacancies जैसे बताया था नई vacancies आपकी pending है वेकेंट है लेकिन अभी तक नहीं आई आई आपकी वेकेंशी DSSB की तो आप ज़्य ज़्यादा संख्या में DSSB साथ सितंबर को जरूर पहुंचे तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नई अपडेट के साथ थैंक्यू समझ